सो गाइज, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने facebook profile को facebook पेज में कैसे convert कर सकते हैं। और मैं आपको इतना आसान और इतना सिंपल तरीका बताऊंगा ना, और बेस्ट ऑफ द बेस्ट तरीका बताऊंगा जिससे आप अपने facebook profile को इजीली facebook पेज में convert कर सकते हैं। और ये जो facebook profile को facebook पेज में आप convert करिएगा उसके तहत आपको फेसबुक प्ले रील्स बोनस भी मिलेगा और आपका फेसबुक पेज मोनेटाइज भी होगा, और साथ ही साथ आपके जो फेसबुक में जितने भी फ्रेंड्स रहेंगे ना वो ऑटोमेटिकली आपके फॉलोअर्स में convert कर दिए जाएंगे। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, आपको कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिलेगा। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक से हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले इसके लिए मैं अपने मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ और स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करने के बाद मैं आपको डिटेल में समझाता हूँ। सो, यहाँ से मैंने अपने मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लिया। स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करने के बाद सबसे पहले आपको क्या कर लिया, स्टोर में जाके चेक कर लीजिएगा कि आपका जो फेसबुक है वो लेटेस्ट है या नहीं। प्ले स्टोर में जाके सर्च करना है फेसबुक। यहाँ से आपको चेक कर लेना है कि आपका जो फेसबुक है वो लेटेस्ट है या नहीं, और ये फेसबुक आपको बीटा वर्जन होना चाहिए। अगर ये आपका है तो जाके प्ले स्टोर से अपडेट कर लीजिएगा। फेसबुक खोलने के बाद यहाँ से आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद ये देख सकते हैं कि मेरे badshahgolden वाला प्रोफाइल है। देन इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से देखिए एक थ्री डॉट का एक ऑप्शन रहेगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। और जैसे ही यहाँ पे क्लिक कीजिएगा यहाँ से देखिए टर्न ऑन professional mode रहेगा, ठीक है। अब घबराइएगा नहीं, आप में से काफ़ी लोग ये सोच रहे होंगे कि भाई मैंने इसको ऑलरेडी ऑन कर रखा है, ठीक है। तो इसमें भी एक छोटा सा ट्रिक है, ठीक है। अगर ये professional mode आप में नहीं आ रहा है वो भी मैं आपको बता दूंगा कि कैसे ये आप में professional mode का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ से सिंपली टर्न ऑन पे क्लिक करके यहाँ से इसको टर्न ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे ही टर्न ऑन कीजिएगा तो टर्न ऑन करने के बाद ये देख सकते हैं आपका जो भी प्रोफाइल है वो ऑटोमेटिक जो है पेज में convert कर दिया जाएगा। पेज में convert करने के बाद देखिए यहाँ से प्रोफाइल लिखा जाएगा और डिजिटल क्रिएटर लिखा जाएगा, यानी कि ये जो आपका अभी पेज है वो क्लासिक मोड पेज है, ठीक है, यानी प्रोफेशनल डेटाबेस का पेज है, प्रोफाइल के साथ ये पेज है। तो इसको permanent page में कैसे convert कर सकते हैं, यहाँ से देख सकते हैं कि मेरे पहले एक लाख उनासी हजार फॉलोअर्स थे, अब जितने भी मेरे फ्रेंड्स थे वो ऑटोमेटिक फॉलोवर में बदल के एक लाख बिरासी हजार जो है फ्रेंड्स आ चुके हैं, ठीक है। तो इसको अब क्या करना है कि हमको परमानेंटली पेज में convert करना है। तो उससे पहले थोड़ा सा ये जान लेते हैं कि देखिए यहाँ से आपको क्या-क्या इसके बेनिफिट्स मिल जाएंगे। तो यहाँ से थोड़ा सा रिफ्रेश कर लेते हैं। यहाँ से देखिए रिफ्रेश करने के बाद यहाँ से आपको प्रोफेशनल डेटाबेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप टोटल चीज देख सकते हैं, पोस्ट की रीच देख सकते हैं, पोस्ट का एंगेजमेंट देख सकते हैं, न्यू फॉलोअर्स देख सकते हैं। और भी यहाँ से आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से देखिए your pro your profile preview, friends preview, in highlights, और भी गिव फीडबैक, और भी यहाँ से आपको ढेर सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ से सी मोर इन हाईलाइट्स पे क्लिक करते हैं तो जैसे ही इस पे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आपको सामने देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा जहां से आप post reach, new page likes वगैरह वगैरह टोटल चीज देख सकते हैं। ठीक है, तो अब अब बात आ जाता है कि इसको जो है कि ये ऑप्शन किन्हीं किन्हीं में नहीं आ रहा होगा, तो किसमें कैसे आएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले अपना फेसबुक खोलना है। फेसबुक खोलने के बाद देखिए हेल्प एंड सपोर्ट में जाना है, फिर हेल्प सेंटर में जाना है। हेल्प सेंटर में जाने के बाद ठीक है, यहाँ से आपको सर्च करना है प्रोफाइल टू पेज, यहाँ से पेज कन्वर्ट, यहाँ से आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको नीचे जाना है, यहाँ से येस पे क्लिक करना है। और येस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पे लिखना है कि dear Facebook team, my profile have been not converted. मैं आपको डिस्क्रिप्शन में वो वर्ड लिख के दे दूंगा, आप सिंपली यहाँ से कॉपी पेस्ट करके सेंड कर दीजिएगा। तो क्या होगा कि आप में जो है प्रोफेशनल डेटाबेस का ऑप्शन आ जाएगा। मैं मेरे में ऑलरेडी प्रोफेशनल डेटाबेस का ऑप्शन आ चुका है, तो यहाँ से मैं सिंपली लिख दूंगा Dear Facebook Team, ये ये मैंने ऑलरेडी लिख दिया है, जो कि मैं आपको क्या करूंगा कि आपको जो है डिस्क्रिप्शन में लिख के दे दूंगा, वहां से सिंपली आप कॉपी पेस्ट कर दीजिएगा। इतना करने के बाद क्या करना है कि आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक कीजिएगा, ये आपका एक सप्ताह के अंदर जो है फेसबुक आपको प्रोफेशनल जो है परमानेंट पेज में कन्वर्ट कर देगा और साथ ही साथ आपको फेसबुक प्ले रील्स बोनस भी मिलेगा। और फिर अगर आप फेसबुक पे वीडियो डालते हैं तो आप उससे अच्छे खासे पैसे भी कमा सकते हैं, क्योंकि आपका ये फेसबुक पेज मोनेटाइज भी होगा। तो जानकारी आपको ज़रूर से अच्छा लगा होगा। अगर जानकारी अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक करके वीडियो को थोड़ा सा शेयर कर दीजिएगा। अगर वीडियो में कुछ कमी रहता है तो एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा ताकि मैं आगे सुधार कर सकूँ। धन्यवाद।